शिक्षकों का सम्मान विद्यार्थियों का भविश्य निर्मान तो मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने प्रशासन अकादमी भोपाल में माननिय राजिपाल श्वी मंगु भाई पतेंजी की गरीमा मैं उपस्तुती में आईजित राज्य स्तरिये शिक्षक सम्मान समारों में सेह भागिता की और शिक्षान विद्यार्थियों के गणवेश हितू बैक खातों में रुपए 324 करोड की राशी अंतरत की न्यांल में नरेंधर श्रीमान नरेंदर मोदी का जिन्हों ने शिक्षानीती 2020 दुबारा ज़ल ले करके आये तो उनने कहा कि पात्खेकरम के अंदर कौन सा विसे होना चाहिए जो गोरोव साल एतीप पे गर्व कर से के वो विसे होना चाहिए तो जैन सातियों सभी महिलाओं के लिए खुसकबरी आ चुकी है जी हाँ तीसरा चरण को लेकर जो दुविदा थी अब वो खतम हो चुकी है तीसरा चरण को लेकर हम लगातार आवाज उठाते रहे हैं हमने मुखमंतर जी से कई बार आहवान किया था आपके लिए लेटर भी लिखेते हैं उनको बताया भी था कि आपने चुनाओं में वादा किया था तो आज मुखमंयादाओं ने एक बड़ा बयान दे दिया है पहले वो बयान सुन लिजेगा बयान सुनने के बाद मैं आपको बताऊंगा तीसरा चलान भी सुरू हो रहा है उसके लिए नए फॉर्म भी आ जाएंगे और कैसे भरना है और कौन-कौन महिला है पात रहेंगी सुनिएगा मुखमंतरी जीने साफ साफ कह दिया है अभी महराष्ट और यूपी में चुनाओं है जैसे ही चुनाओं खतम होते हैं या चुनाओं के बीच में ही आपको पईसा बनाने की बाद भी उन्होंने कह दिये उन्होंने का भी एक साल भी तो नहीं हुआ अज़े पहले सुन लो मुखमंतरी जीने क्या कहा है फिर मैं आपको बताता हूँ कि ये तीसरा चलान शुरू भी हो रहा है और ये सब आप सब की किरपा है और हमारी इतनी मेहनत है हम लगातार पिछले 6 महीने से आबाद उठा रहे थे कि तीसरा चलान चालू करो करो करना पड़ेगा तो आज मुखमंतरी जीने बयान दे ही दिया है सुनते हैं बयान उसके बाद बात करेंगे महिलाओं के लिए बहुत-बहुत आप देगा देगो सुब काम नाएं पेट में मरोले छुटे जब भी लाडली बहना की नाम निकलती पेले एक किसी दिले के अंदर वैसे तो प्रदेश में एक करोर 29 लाग बहन हैं एक करोर 29 लाग इसको कहते हैं एक करोर 29 लाग लेकिं अकेले विजैपुर में भी अपने आपके लिए जोड़ार अविद्न्दन करो सभी बहनों के लिए हमने चुनाओं के समय एक हजार देना चालो किया था लेकिन ये कांग्रेस के लोग करते सरकार बनेगी चुमाओ जीतेंगे सब पैसे बंद कर देगे आप बताओ किसी के पैसे बंद हुए क्या बंद हुए क्या और बलके 200 बढ़ा दिये जोड़दार ताली बजा अपने आपके लिए ये हमारी सरकार और एक दो नहीं आने वाले समय में अभी सरकार का साल भर मितुरा नहीं हुआ है ये बहने जंद हें मेहनों को 3000 रुप्या महिना तक भी देने का देने हमारी सरकार का संचल पत्र में लिए तो यहाँ पर तीसरा चरण शुरू होने की इस पस्ट रूप से बात कह दी गई है यह सब हमारी लाडली बहनाओं के लिए अच्छी खुसकबरी है साथ में उन्होंने कहा है कि आपके पैसे जो है वो दीरे दीरे बढ़कर आएंगे अभी तो एक साल भी नहीं हुआ है किरपया करके इस वीडियो को शेर कर दीजेगा और आज की न्यूज में आदम सुरू करेंगे तीरे जारोपे तक की जो जरूरत पूरी करने वाले है तीरे जारोपे शुरू होगा लाड़ी बेना को तीरे बढ़कर दिलाने के लिए बुधनी में भाज़पा लगा देखो यार अगर पैसा मिल रहे तो परिसानी नहीं मिले तो परिसानी जीतु पटवारी ने अभी कुछ दिन पहले ये बोल रहे थे कि लाड़ी बेना का पैसा मुखमंती जी लाएंगे कहां से अब तो पैसे नहीं मचे हैं करज ले लिए सरकार लेकन यहाँ पर मोहन आदना साफ साफ कह दिया कि हम तो आपको चलाएंगे योजना कभी बंद नहीं करेंगे और इसको लेकर धारखंड में बहर बेटी यह सुरक्षित नहीं है क्योंकि वहाँ पर सरकार किसी और की थी अब सरकार बीजेपी के आएगी ऐसा बोल रहा है मामा 28 साफ दिक धोजगार मिलेंगे मुखन आदना फिरेक बयान दिया है और साथी साथ अच्छी नोकरी की तयारी करने के लिए दो हजार रुपे प्रतिमाह की रासी दी जाएगी मामा ने पता क्या कहा उन्होंने कहा कि जो व्यक्षे सरकारी नोकरी की तयारी कर रहे है जो लोग पढ़ाई कर रहे हैं उनकी लिए भी एक नई योजना लाडला भांजा योजना लेकर आने वाले हैं लाडला भांजा योजना के तहत जितने भी छात-छात्रा हैं प्रतिमाह 2,000 रुपे उनको रासी दी जाएगी इसके बारे में भीम आपको बताएंगे और साथी साथ अगर आप लोग तयारी कर रहे हैं तो DSA के माध्यम से भी आपको बहुत बड़ी खुसकबरी है महिला परवेक्षा की वेकेंसी आने वाली है वर्ग दो की वेकेंसी आने वाली है वर्ग तीन की अल्रेडी आज चुकी है सब की तैयारी आपको हमारी एप्लिकेशन पर मिल जाएगी ये बर्ग दो की प्रेक्टिस सेट की किताब सॉल्ड पेपर भी आपको मिल जाएंगे और बुक भी आप और कर सकते हैं लेकिन उसके लिए दीप्ति सिंग अकेडमी का एप्लिकेशन डाउलोड कर लीजिए और हमारे साथ बन रहीएगा जब भी आपको पड़ाई करना हो आपको यहारी कर सकते हैं उनको 2000 रुपे पर दिमाह मिलेंगे देखते है मामा का यह बयान अगरुसका 1 सब दो साल तक तक जब तक के नोसी नंदरे रोजगा नामी जाए तक टॉचारू हजार डुब्यां मंगा दिये जाए है अबू तक तक जिनके काड़ी काड़ी चैन शके तो नौकरी के लिए अगर आप परिसान हैं तो मामा ने एक रास्ता दिखा दिया है लेकिन रोजगारों की बात करें तो एक लाख रोजगार की कल एक बड़ी ख़बर आई थी जिसमें स्वास्त विभाग हो गया, सिक्षा विभाग हो गया, पुलिस विभाग हो गया सब में एक लाख भरतियां दिसम्बर में सुरू हो जाएंगी, ये मुख्मंत्री न कहा था कैबिनेट बैठक में इसकी समिक्षा भी हो चुकी थी, लेकिन आज इनका एक नया बयान सामने आया है कि 28,000 से अधिक रोजगार सिर्जट होंगे, अगर आप लोग किसान हैं, महिला हैं, बेरोजगार हैं, मैं सभी की आवाज मुख्मंत्री तक पहुचाने के लिए और उनकी बाते आप तक पहुचाने के लिए इस मेडियम का दिप्तिते अकेडिमी का सहारा लेता हूँ, आप लोग क्रिप्या करके चैनल सब्सक्राइब करिएगा, आपको मेरा निउज अच्छा लगता हो तो पूरा निउज सुनिएगा, और आप कहां से, किस जिले से आ 918 करोड साधीक के पुची निवेस एं 3330 से अधिक लोगों के नोजगार दिये जाई है, तुल बिलाकर के खुमी कुजन और लोकार्पेंट जो प्रदेश भर में भी हुए हैं और निवा में भी हुए हैं, ऐसे सब इंकी सहरा एकाईयों के खुमी कुजन लोकार्पेंट अधिक अंकलेव में किये गए जिसमें अकले रिवा में 9 IK चेत्री कालार के मंदेम से आती हुए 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 है जिसमें 2680 करोड साधी के निवेस के पुच्तावॉए और एक ऐए दाए जाटी सो चाथी के रोजगार होंगे जो रोजगार परक इंडस्ट्रि कांक्लेव की गई इस इंडस्ट्री कांक्लेव में जो प्रस्ताव आए तो रोजगार क्या उसर सरकारी ना सही प्राइवेट तो देने का वादा कर रहे हैं लेकिन हम मुखबंत जी से एक बार फिर कहना चाहेंगे अगर आप चाहते हैं कि मद्पदेश की अर्थ वस्ता सुदरे अगर आप चाहते हैं कि मद्पदेश को टॉपल ले जाना है अगर आप चाहते हैं कि मत्वदेस का नाम पूरे विश्व में हो तो हमारे बेरोजगाय भाई बेरोजगाय बहुत देख लो किसानों के लिए फिरी खाद की बात की ती आद तक नहीं मिल रहा किसानों के लिए बात देखरे एक लाख नोखरी की बात की है तो मैं चाहता हूँ कि अगले महिने एक लाख नोखरी ले आओ ताकि अगर बच्चा पढ़ाई करेगा नोखरी पराप्त करेगा तो हमारे घीडीपी बढ़ेगी और हमारे अन्देश में मद्वदेश का नाम रोसन होगा मैं उम्मीद करता हूँ हमारे मुक्मंदी जी से कि वो हमारी बात को ध्यान देंगे जारखंड में जिस परकार से बेहन बेटिया सुरक्षित नहीं है उनको सुरक्षित करने के लिए मामा प्रियास करने की कोईशित कर रहे है देखे बेहन बेटिया किसी भी राज़िकी के होना हो चाहे वो कलकत्ता की हो चाहे भश्यमंगाल की हो चाहे वो मद्वदेश की हो चाहे वो हरकंड की हो उससे फरक नहीं परता बेटी तो आखिर बेटी होती है तो उनकी सुरक्षा की जिम्मिदाई सरकार की होनी चाहिए हाला कि मद्वदे सरकार ने नावालिक के रेप करने वाले फीड़त को या जो करता है उसके लिए फांसी की सजा मुकरर करी है अभी चारवाद देने पेने कानून बनाया है लेकिन ये गुना होना ये चीज़ ना हो इसके लिए हम सब को मिलकर प्रियास करना पढ़ेगा सरकार को प्रियास करना पढ़ेगा देखते हैं मामा ने जारखंट की बेडियों के बारे में क्या कहा मेरी बहनों रात में एक बहन के साथ दुसकर्म हुआ बलातकार हुआ राची सहर में हुआ और उसके बाद उसकी हत्या कर दी गई मेरी बेहनों एक नहीं दो नहीं 7400 बलादकार पांस साल में ये जेमेम और कांग्रेस की सरकार में हुए है हमारी रूपी का पहाड़ी है जैसी बेटी तुकले तुकले करके काट काट का फैक दी गई है आज मेरी बेहनों तुम्हारा ये भाई तुम सब पूछने आया है जिस सरकार ने हमारी बेटियों के साथ जो सरकार न्याय नहीं कर सकी और दुस्कर भी खुल के खेलते रहे उस सरकार को बरदास करोगे क्या अरे उसको फिर सर लाओगे क्या हमारी बेटी अपमानित है माता अपमानित है हमारी बेटियों से तो मा, बेटी, बहन, भाई, सबी को सबी की सुरक्षा भारत में होनी चाहिए इसके लिए हम जब को भी प्रियास करना पड़ेंगे अगर लाडली बहना को तीन जार रुपे दिलाने हैं तो बुधनी से भाजपा को लगाम लगानी होगी ये मामा ये क्यों कहा? बुधनी में अभी वो भी चल रहा है आपको पता घमासान चल रहा है वहां के भाजपा के प्रत्यासी के खिलाफ ही भाजपा की लोग हो गए उन्होंने कहा कि मामा आते दिन से दो उनको बेटे को दो ना टिकेट आपने भारगाओ जी को क्यों दे दिया ये बली समस्या है तो उसका फायदा उठाने वाले है जीतुपटवारी उन्हों कह दी है तो वह तब हम बादे बताएंगे लेकर पहले ये देखना है कि इन्होंने किस प्रकार से बुद्धनी में अपने जोस्खरोश से लाडली बेहनाओं के ऊपर बात की है जीतुपटवारी के तो बैयान सुन लेते हैं तो बीजेपी को लगाना है अगर हमार करणा है तो बीजेपी को लगाम अनुदा के छेहजार का धां कराना है तो बीजेपी को लगाम खात की कमी को खत्म करना है तो बीजेपी को लगाम उर्देश को नशा से खात्म दिराना है तो बीजेपी को लगाम पंजे का भटन दवाना है और बीजेपी को लगाम आदिवास्य और धनित का त्याचार समाप करना है तो बीजेपी को लगाम अपने बच्चों को लोकरी द इसका संसाय कॉंग्रेस पार्टी और जीतुपरवाई लगाता धता रहे हैं लेकिन उस संसाय के ऊपर एक बड़ा बयान और ये कितना बड़ा बयान कि जिसमें लाडली बहना इतने दुनों से परिशान थी कि आकर तीसरा चालू करो कैसे होगा मैंने तो आप से कहा भी था कि अगर आपका साथ मैं दूँगा लेकिन उसके पहले ही इनका एक ख़बर आ चुकी है कि लाडली बहना योजना के तहत तीन यार रोपे तक की रासी और तीसरा चालू भी शुरू करना है और वो जल्द शुरू होगा ये मोहन यादों ने किस प्रकार से बयान वाजी करी है सुनते हैं आज का ही ये शुपूर का वीडियो है शुपूर में उनोंने एक बड़ी बात कह दी मंच से कि तीसरा चालू होगा उसमें 18 साल से लेकर 61 साल तक की महिलाएं सामिल हो सकती है जिनके पास ट्रेक्टर है यानि कि 4 पाहिया बाहरा में ट्रेक्टर है वो भी सामिल ह हो सकती है और जिनकी 1.54000 ड्रोपे से साल आना कम है वो सामिल हो सकती है और जिनकी 218 से कम खेती है वो इसमें सामिल हो सकती है तो ये बहन आए अब नए तरीके से अपलाइ करेंगे उनके लिए नई फॉयम मिलेगा वह म कैसा होगा कब भरδή जाएगा हमारे चेनलों बजान लेकिन अकेले विजयपुर में भी काउन हजार आठ सो और तीज बहने अपने आपके लिए जोड़दार अभिदन्दन करो सभी बहनों के लिए कि हमने समय एक हजार देना चालू किया तो लेकिन यह कांग्रेस के लोग पेरेते सरकार बनेगे चुनाओ जीतेंगे सब पाईसे बंद कर देंगे आप बताओ किसी के पाईसे बंद हुए क्या बंद हुए क्या और बलके धाइशों बढा दिये जोड़दार तर्ली बजा और एक दोनी आने वाले समय में अभी तो सरकार का साल भर भी पूरा नहीं हुआ है ये बहने जुड़ी रहेगी तो हमारी बहनों को लाडली बहना योज़ना के बारे में मैं 3-4 चीज़े बताना चाहता हूँ एक-एक करके नोट कर लीजएगा इसमें हमारे पास 2-3 ख़बरे हैं जिसमें सबसे बड़ी खबर ये है कि दिसमबर में आपके form मिलना शुरू हो जाएंगे 1 december से कबसे के एक दिसम्बर से एक दिसम्बर से आपके फॉर्म भरना शुरू होंगे फॉर्म भरने के लिए बीजेपी कार्या लाए या फिर पास के जिलादी कारी के पास आपको फॉर्म उपलब्द कराए जा सकते हैं इस पर अभी चर्चा और मीटिंग होने वाली है आज मोहनयादों ने केवाल एक बार जरूर कही है कि तीसरा चरण सुरू कर दूँगा मैं क्योंकि इनोंने वादा किया था चुनाओं पे तो हमने कम से कम 10 से 20 बार इनको याद दिलाया है मैं दिनेश्चा को आपसे वादा किया था कि जब तक तीसरा चरण सुरू नहीं होगा मैं आपके लिए पीचरी हटूँगा मैं रोज इनको याद दिलाया करूँगा रोज इन तक बात पहुचाऊँगा और बात आज सच साबित हुई अगर सही हो तो वीडियो को स्टेटस पे लगाए शेयर करें हमारी महनत के लिए दो शब्दा आप लिख सकते हैं साथ में 3,000 रोपे का जो वादा था अब आप देख सकते हैं याँपर देखें दोनों चीज़े हैं 3,000 रोपे दिलाने के लिए जीतु पटवारी लगातार बोलते हैं जूट बोलती है बीजेपी सरकार, तीन जार बोल दिया, मामा ने दो दो बार बयान दे दिया, कि हम आप किरासी बढ़ाते जाएंगे, तो फिर इन्हों ने क्या किया, इन्हों ने भी तीन हजार रुपे तो, बोल बहुत, तीन हजार बोल दे कम की बात है, मैं अभी आप एक भाटन और सुनाओंगा, जिसमने पाँजार की बात की है, ठीक है, तो मैं आपको सुना देता हूँ, और आपके लिए, तीन हजार रुपे मैं तीन हजार शुरू होगा, यह कंफर्म्ड है, कुछ लोगों ने अभी कुछ दिन पहले एक शंका जाहिर की थी, कि सर यह जो वीडियो है, यह फेक वीडियो है, किसीने गलत वीडियो बनाया है, लेकिन मैं पुष्टी करता हूँ, यह श्योपर का ही वीडियो है, और यह वास्ताव में महन यादव ने बोला है, कि आपका तीसर शनल भी शुरू करेंगे, और आपको तीन हजार रुपे भी देंगे, ठीक है, पाँजार रुपे की बात भी रोने कही है, मैं पाँजार रुपे का वीडियो भी आपको दिखाऊंगा, पाँजार वीडियो कर रहा होता हूँ, वो चला सकते है, वो एड कर सकते है, यह रहा है, ठीक है, यह रिफरेंस करो यहाँ पर, अहां यह नह कि लालनी बेहना योजना बंद नहीं होगी यह बास तो में ओधना वीडियो है तीनिया रुपे का मैं परले एक पुराना वीडियो भीडियो भीडियो प्रनाम करके उनको बधाई देना चाहता हूँ लेकिन ये केवल साड़े बारा सो में नहीं रुकेगी, ये गाड़ी और बढ़ेगी, जो जो बहने अपना काम काज करते हुए अपनी पहचान बनाएगी, इनकी बहनों के लिए हम योजना बना रहा हैं, आने वाले समय में इनको दो हजार, तीन हजार से लेके पांच हजार प्या महिना भी देना पड़े, तो हमारी सरकार देगी ताकि उनके जीवन में… प्रतिवा सिंटेक सुझेन में इंडस्ट्री चला रहा या गोकुल दास हमारा गोकुल दास वाले भी आएं यहां पर आपको भाष्ण का मुखई नहीं विरा इतना जोर्दार ताली वजा इनको भी उमने बुलवाए जाए आप किते लोगों को रोजगार दे रहे गोकुल प्रति लेबर पांच हजार महिना सरकार आपको दे रही है और दस साल तक देगी यह हमारी अपनी पालीशियों का लाव हमारे लोग इंडस्ट्री चला है लेकिन इंडस्ट्री आपको ब्राजा आपको बहुत आभार है और खास बात आपने का वो भी महिलाओं को है अर्व लाडली बहनाओं के लिए हम साड़े बारा सो दे रहें ऐसा नहीं है लाडली बहनाओं को आगे आकर को हमारी इंडस्ट्री में काम करें तो इंडस्ट्री में 15,000, 10,000, 15,000, 20,000 जैसे वो काम करेंगे उसमें प्रती बहन को 5,000 रुपय काम उनको अपना एक तरह से प्रोफ की है और आज का वीडियो देख लो श्योवर का वीडियो है तीन जार का वीडियो देखके हम आपसे विदा लेंगे और एक बात बता दू ये वीडियो देखने से पहले ये जो हमारी सफलता है ये जो हमारी सफलता है ये इसलिए है कि आप सब का प्यार भरपूर मिल रहा ह वर्ग 1, वर्ग 2, वर्ग 3 तेयारी करने वाले बच्चे ये दीपति सिंग एकेडमी एप्ली केसन डाउन्ट कर लीजिए, वहाँ पर आपको ये किताबे आप ओडर कर सकते हैं, सीट एट की पूक को ओडर कर सकते हैं, जो भी चाहें वो ओडर कर सकते हैं, ठीक है, वर्ग 3, वर्ग 2, मातपरिक्षा, और साथ में आपकी महिला पर वेक्षक की वेकेंसी भी आने वाली है अगले महिने, तो आप लोग हमारे साथ जुड़ जाएगा, और ये वीडियो में आपको दिखाना चाहता हूँ, तीन ह्यार रुपे का पक्का सबूत है, ये उन्होंने कहा है, पैसे बढ़ाएंगे, और तीसरा चैनल चालू करेंगे, और ये अगर हमारी मेहनत आपको अच्छी लगी हो, तो छुटे लाभारती हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके, लाइक करके, शेयर कर दीजेगा, किसी भी महिला का, किसी भी किसान का, किसी भी वेरोजगार का, मु लोगों में कोई छुपा भी नहीं है, और कोई घबराट भी नहीं है, जब मुख्यमंत्री नहीं थे, तब भी हम लोग कहते थे, आज मुख्यमंत्री हैं, तब भी कह रहे हैं, और आगे भी यही कहेंगे, कि गर्व से कहो हम हिंदू है, हमें कोई संकोच नहीं है, और हिंदूपन हिंदूपन का ये भाव व्यक्ति जाति मत और मजभ में नहीं बाढ़ती ये हमारी सांस्कृतिक पैचान है इस सांस्कृतिक पैचान को जानने का प्रियास अगर इन लोगों ने किया होता तो 1947 में इस देश का दुर्भाग्यपुन विभाजन भी नहीं होता